Shashwat Academy में आपका स्वागत है।
हेलो बच्चों, स्वागत है आपका गवर्नमेंट Exams Adda में। बच्चों, आज आपको पता ही होगा कि supreme court में term 2 exams हों या ना हों, इस बात को लेकर के बहुत बड़ी सुनवाई थी। क्या हुआ क्या नहीं हुआ इसके बारे में आपको खबरें मिल चुकी होंगी, लेकिन बहुत सारे लोगों ने उसमें बहुत कुछ झूठ बोला है। इस वजह से बच्चे कंफ्यूज हैं और कई सारे रिक्वेस्ट हमारे पास में आए कि सर आप बता दीजिए कि क्या हुआ। तो बच्चों, ना सिर्फ हमने ये पता किया कि आज क्या हुआ, बल्कि आज जो कुछ भी हुआ उसके आधार पर जो कानून के जानकार लोग हैं उनसे भी हमने बात की और पूछा कि क्या हो सकता है। तो उन लोगों का भी राय हम आपको यहाँ पे बताएँगे कि भाई एक्चुअल में बताऊँगा कि आज supreme court में क्या हुआ, आज जो कुछ भी हुआ उससे एग्ज़ाम के कैंसिल होने की संभावना कितनी है और प्राइवेट कंपार्टमेंट इंप्रूवमेंट एग्ज़ाम के बच्चों का क्या होगा, इन केस जो कोई भी निर्णय आता है उस निर्णय में इन बच्चों का क्या होगा। साथ ही में हमने उन लोगों से बात की जो इसके बारे में ज़्यादा जानकारी रखते हैं, कानून के विशेषज्ञ हैं, और उसके आधार पर हमने सटीक विश्लेषण करने की कोशिश की है। सबसे पहले तो इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए और हमें वीडियो में ज़रूर बताइएगा, मतलब कमेंट करके कि आपको वीडियो कैसा लगा और क्या आपको ऐसा लगता है या नहीं लगता। तो सबसे पहले बच्चों मैं ये शुरू करूं उसके पहले ही मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि आपको क्या लगता है कि एग्ज़ाम्स कैंसिल होंगे या नहीं कैंसिल होंगे, क्या होगा, ये कमेंट में आप अपनी तरफ से लिख दीजिए। बाकी जो मैं बता रहा हूं या जो मुझे पता है वो तो आप जानने वाले हैं ही। तो बच्चों यहाँ पर मैंने ओपन कर लिया है लाइव लॉ की वेबसाइट का वो आर्टिकल जिसमें बहुत डिटेल में समझाया गया है। आप जा करके cbse से संबंधित न्यूज़ में ये वाली आर्टिकल पूरी पढ़ सकते हैं। जो मैं बता रहा हूँ एकदम सटीक है। तो क्या हुआ ये समझने के लिए हमने सबसे पहले इतना इसको देखा। तो बच्चों बस आज इतना ही हुआ कि ये याचिका की सुनवाई थी और सुनवाई में जो चीफ जस्टिस हैं CJI, chief justice of India, उन्होंने इस याचिका को एक्सेप्ट कर लिया, मतलब वो इस पर सुनवाई करने के लिए तैयार हो गए। और याचिका बेसिकली ये थी कि जो फिजिकल या ऑफलाइन एग्ज़ाम्स हैं, चाहे cbse के हों, आईएससी, ICSE या स्टेट बोर्ड के हों, ये होने चाहिए या नहीं होने चाहिए, इसको उन्होंने एक्सेप्ट कर लिया। और एक्सेप्ट करने के बाद पिछले साल, अ, चीफ जस्टिस महोदय ने उन जज के पास में भेज दिया जिन्होंने इसकी सुनवाई की थी। अब आपको मैं बता रहा हूँ, देखो यहाँ पर साफ लिखा हुआ है कि अर्जेंट लिस्टिंग के लिए अपील की गई थी कि भाई अर्जेंटली हमारा मैटर सुना जाए कि एग्ज़ाम्स कैंसिल हों या ना हो, जो भी है, एन आई ओ एस है, cbse है, ICSE है, तो इसको एक्सेप्ट कर लिया गया है, मतलब इस पर अब सुनवाई होगी। देखो उसके बाद में बस थोड़ी देर सुनवाई चली थी, उसमें माननीय चीफ जस्टिस ने ये कहा कि ठीक है, ये जो मैटर है ये जस्टिस ए एम खानविलकर की कोर्ट में हम ट्रांसफ़र कर रहे हैं, वही अब इसको देखेंगे। आपको बता दूं बच्चों कि आप ही जस्टिस खानविलकर ने ही पिछले साल के एग्ज़ाम्स से संबंधित बहुत सारी सुनवाइयाँ की थीं और कई सारे एग्ज़ाम्स को आपने कहा था कि होंगे या नहीं होंगे, उस पर बहुत सारा आदेश वगैरह आया था। अब देखो बच्चों, इसी में लिखा हुआ है कि जो प्रेजेंट पिटीशन है ये right child right activist Anubha Srivastava Sahay ma'am ने दाखिल किया है बच्चों की तरफ से, और यहाँ पर लिखा हुआ है कि जो भी स्टेट बोर्ड एग्जाम्स हैं, CBSE, ICSE and iOS, मतलब ऑल ओवर इंडिया की बात कही गई है कि जो ऑफलाइन मोड में हो रहे हैं। हेलो बच्चों, Unacademy Prodigy the biggest scholarship test already launch हो चुका है for class seven to twelfth, IIT, JEE and NEET UG students के लिए। ये एक घंटे का फ्री मॉक टेस्ट 27 फरवरी को भी कंडक्ट होगा। इसमें सभी पार्टिसिपेंट्स को मौका मिलेगा scholarship and MacBook, iPhones, Amazon Echo and exciting rewards जीतने का। साथ ही आप एजुकेशन फॉर लाइफ भी जीत सकते हैं, जिसमें आपको 20 लाख तक का कॉलेज ग्रांट मिलेगा आपके ग्रेजुएशन के लिए। Detail score card and video solution analysis भी अवेलेबल होगा आफ्टर द टेस्ट. इससे आप अपनी रैंक और अपनी स्ट्रेंथ और वीकनेस को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। 30 मिनट का प्रैक्टिस टेस्ट ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है। इतना ही नहीं, CBSE, Maharashtra board, ISC, ICSE board और तमिलनाडु बोर्ड के 12 मंथ्स या एबव के प्लस सब्सक्रिप्शन पर आपको 2 मंथ्स का एक्सटेंशन भी मिलेगा। इन सब्सक्रिप्शन में आपको मिलेगा लाइव क्लासेस हिंदी और इंग्लिश में टॉप एजुकेटर्स के द्वारा, doubt solving sessions, audio feature के through you can raise your hand और अपने डाउट्स आप पूछ सकते हैं, पीडीएफ नोट्स मिलेगा, लाइव टेस्ट और क्विजेज होंगी with analysis of your performance, recording of all live classes, all content subject under one subscription. तो इंतजार किस बात का, इस वीडियो को देखने के बाद जाकर अपने पेरेंट्स को ऑफर्स और बेनिफिट्स के बारे में बताना बिल्कुल मत भूलना। सभी लिंक्स वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं। यूज करें मेरा कोड GEA और अनअकैडमी के किसी भी सब्सक्रिप्शन पर पाएं 10% ऑफ। उनके लिए एक नोटिफिकेशन जारी किया जाए ताकि वो अल्टरनेटिव मोड में हो सके। अब अल्टरनेटिव मोड का है दो मतलब बच्चों, या तो ये ऑनलाइन एग्ज़ाम्स करवा लिए जाएं पहली चीज़, और दूसरी चीज़ है कि एग्ज़ाम्स करवाए ही ना जाएं और जो बच्चे एग्ज़ाम दिए बिना मतलब चाह रहे हैं तो उनकी इंटरनल असेसमेंट कमेटी बने, उसके आधार पर रिजल्ट तैयार कर दिया जाए। अब इसी को अगर आप और पढ़ो, यहाँ देखो तो यहाँ पर साफ-साफ लिखा हुआ है, क्या हुआ है, बिना किसी मिर्च मसाला के इसको समझ लो बच्चों कि जो पिटीशन है इसमें ये मांग की गई है कि जो बच्चे सेटिस्फाइड ना हो अपने इंटरनल मार्क्स से, इंटरनल असेसमेंट के आधार पर उनका रिजल्ट जारी किया जाए। जो बच्चे उससे सेटिस्फाइड ना हो वो बाद में इम्प्रूवमेंट का एग्ज़ाम देने को पाएँ। जैसा ऑप्शनल एग्ज़ाम पिछले साल सितंबर में हुआ था कि स्कूल वालों ने रिजल्ट बनाया, जिन बच्चों को लगा कि नहीं इतना नंबर हमारे लिए सफिशिएंट नहीं, हमें और नंबर चाहिए था, उनको एग्ज़ाम देने का मौका दिया गया। तो इन्होंने वो मांग भी की है कि इनको मौका दिया जाए। एक बात और है, यहाँ पर मैम ने मांग की है कि भाई जो पिटीशन किया है उसमें इन्होंने रिलीफ मांगी है कि एक कॉन्स्टिट्यूट की जाए कमेटी जो कि ये फार्मूला डिसाइड करे कि किस आधार पर बच्चों की मार्किंग करनी है। उसमें इन्होंने ये भी कहा है including compartment students as well, कि जब ये फार्मूला तैयार हो तो सिर्फ रेगुलर बच्चों का तैयार ना हो, ये कंपार्टमेंट इंप्रूवमेंट प्राइवेट, अब कंपार्टमेंट की बात आएगी तो प्राइवेट इंप्रूवमेंट भी बच्चे इसमें शामिल हो जाएंगे। आप ये मत डरिएगा कि हमारा नाम मैम ने कहीं नहीं लिया है तो हम इसमें कहाँ शामिल हैं, तो बच्चों आप सभी लोग शामिल हो। यहाँ पर कंपार्टमेंट की बात की गई है, इंक्लूडिंग कंपार्टमेंट एग्जाम्स। अब कंपार्टमेंट का फार्मूला cbse या कोई भी बोर्ड वाले कैसे तैयार करेंगे, उनके पास किसी का कोई रिकॉर्ड नहीं है। तो इन्होंने कहा है कि भाई एक कमेटी ऐसी बनाई जाए जो एक फार्मूला बताए और उस आधार पर हम इन बच्चों का रिजल्ट जारी कर सकें। और एक ये भी है कि विद इन अ टाइम लिमिट और डेडलाइन भी दे दी जाए कि हाँ इतन-, इससे पहले रिजल्ट आ जाए ताकि अगला सेशन शुरू होने में देर ना होने पाए बच्चों। अब एक और बात है, इसमें बहुत सारे और भी मांगें की गई हैं, तो वो सब आपको जानना ज़रूरी नहीं है, बस मेन मांग यही थी। एक और मांग की गई है कि यूजीसी को भी गाइडलाइन दी जाए या उसको भी डायरेक्ट किया जाए कि वो एक कं-, कमेटी बनाए और ये बताए कि एडमिशन वगैरह यूनिवर्सिटीज़ में कब होंगे, उनका फार्मूला असेसमेंट का, ये सारी चीज़ें तैयार की जाएँ। तो इसके बारे में भी प्रोफेशनल नॉन प्रोफेशनल कोर्सेज़ के बारे में मतलब एक कंप्लीट रिट दायर किया है मैम ने। और ये रिट दायर होना ज़रूरी भी था क्योंकि जो बच्चे सपोर्ट मांग रहे हैं भाई, जिन बच्चों को लगता है कि ऑनलाइन पढ़ाई हुई है तो ऑफलाइन एग्ज़ाम हम क्यों दें, उनको रिलीफ मिलना भी चाहिए बच्चों। लेकिन हम बस ये चाह रहे हैं और बहुत सारे लोग ये चाह रहे हैं कि इसमें कंपार्टमेंट और प्राइवेट के बच्चे भी शामिल हों। पिछले साल cbse ने इन बच्चों को अलग कर दिया और अलग करने की वजह से ये बच्चे बहुत ज़्यादा सफ़र कर गए, तो इस बार ऐसा नहीं होना चाहिए। हालांकि इसमें ये बात कही गई है तो अगर रिलीफ मिलेगा तो इन बच्चों को भी मिलेगा, अगर ऐसा होता है कुछ तो। तो अब इस आर्टिकल को आप जाकर के पूरा पढ़ लीजिए तो आपको पता चलेगा कि क्या-क्या हुआ है और किस तरीके से हुआ है और पिछले साल क्या हुआ था। तो इसके बारे में हमने बात की कई विशेष, विषय विशेषज्ञों से कि भाई क्या हो सकता है, जो पिटीशन वगैरह है इसके आधार पर क्या हो सकता है। तो दो तीन बातें सामने निकल करके आई। एक तो बच्चों, ज़्यादातर बच्चों को वैक्सीन लग गया है, गवर्नमेंट इस बात को ज़रूर बताएगी कि वैक्सीनेशन बच्चों का हो गया है जो इस एज ग्रुप में आते हैं, मतलब उनको कोविड से प्रभावित होने की संभावना कम है। पहली चीज़ गवर्नमेंट इसको बताएगी, निश्चित रूप से बताएगी। दूसरी चीज़ वो ये भी बताएगी, जैसे कुछ स्टेट्स में डेट वगैरह आ गई हैं, एग्ज़ाम भी शुरू हो गए, जैसे मध्य प्रदेश की बात कर लें, तो वो ये भी बताएंगे कि पिछले साल क्या हुआ था। अब पिछले साल कई सारे state boards ने एग्ज़ाम करवा लिया, कुछ जगहों पे नहीं हुआ, और एक्चुअल में कई, अ, जगहों पर आपको पता ही होगा कि इंटरनल असेसमेंट के आधार पर मार्किंग भी हुई। तो चांसेस तो दोनों हैं बच्चों, मतलब कैंसिल होने के भी, ना कैंसिल होने के भी। अब गवर्नमेंट किस तरीके से पक्ष रखती है, कमज़ोर पक्ष रखती है, मजबूत पक्ष रखती है, उस आधार पर ये डिसाइड होगा। लेकिन जो विषय विशेषज्ञ हैं या जो कानून विशेषज्ञ हैं वो ये कह रहे हैं कि अगर ये एग्ज़ाम कैंसिल हो गया तो बहुत सारे ऐसे भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स हैं, उन पर भी, उनका भी अधर खतरे में लटकेगा, क्योंकि उन पर भी बच्चे कहेंगे कि हम ऑनलाइन एग्ज़ाम्स कैसे, ऑफलाइन एग्ज़ाम्स कैसे दें, हमसे ऑनलाइन एग्ज़ाम करवाए जाएं या ये हो वो हो, दुनिया भर की बातें होंगी। तो ऑफलाइन एग्ज़ाम्स जितने भी कंडक्ट हो रहे हैं डिफरेंट, भाई ऐसा तो है नहीं कि खाली बोर्ड एग्ज़ाम हो रहा है, डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ में, कॉलेजेस में भी एग्ज़ाम्स हो रहे हैं, स्कूलों के प्री बोर्ड एग्ज़ाम हो रहे हैं, स्कूल खुले हुए हैं। जब स्कूल खुले हुए हैं उस कंडीशन में किस तरीके से कोर्ट या ये लोग कहेंगे, इसलिए ये लोग कह रहे हैं कि भाई संभावना बहुत कम है, भले ही कितने मजबूत पक्ष क्यों ना उठाए गए हों। सबको पता है कि जितना परेशान कोरोना ने पिछले साल किया था, इस बार उसका प्रभाव उतना नहीं रहा है, तो संभवतः रिलीफ ना मिले। लेकिन बच्चों हम ये चाहते हैं कि बच्चों ने मांग की है तो उनको रिलीफ मिलना चाहिए। जो बच्चे एग्ज़ाम देना चाहते हैं दें, जो नहीं देना चाहते हैं ना दें, जो बाद में इंप्रूवमेंट दे करके पास होना चाहते हैं पास हो, लेकिन कंपार्टमेंट और प्राइवेट एग्ज़ाम के बच्चों का मतलब अहित नहीं होना चाहिए, उनका भी इसमें शामिल होना चाहिए। आपको क्या लगता है बच्चों, कमेंट में हमें ज़रूर बताइएगा। हमारी ढेर सारी शुभकामनाएं हैं आपके आने वाले एग्जाम के लिए। चलते चलते एक बात और बता दूं कि जब तक इस पर कोई फाइनल डिसीजन नहीं आता, अपनी पढ़ाई बंद मत करिएगा, नहीं तो अगर आपने पढ़ाई बंद कर दी तो सबसे ज़्यादा नुकसान बच्चों आप ही का होगा। So thank you.